कई बार मुझे ऐसे सवाल आते हैं कि मैम मैंने कल रिलेशन बनाया था और हमने प्रोटेक्शन का इस्तेमाल नहीं किया था, या फिर कल रिलेशन बनाया था और मुझे लगता है कि जो हमने प्रोटेक्शन का इस्तेमाल किया था वो फेल हो गया है और मैं pregnancy नहीं चाहती हूँ, तो मैं क्या करूँ? और अगर आपके दिमाग में भी ये सवाल है तो आज की इस वीडियो में मैं प्रीति यादव बात करूंगी unwanted 72 tablet के बारे में और बताऊंगी कि ये टैबलेट आपको कब और कैसे लेनी है। साथ ही आपको इसकी पूरी जानकारी दूंगी, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। चलिए बात करते हैं कि unwanted 72 क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि unwanted 72 tablet एक emergencycontraceptiveTablet है। ये टैबलेट इस तरह की पैकिंग में आता है। इसमें सिर्फ एक ही टैबलेट होती है। अब इस टैबलेट को कब लेना है और कैसे लेना है? अगर आपने बिना किसी प्रोटेक्शन के रिलेशन बनाया है और आप प्रेग्नेंट नहीं होना चाहती हैं तो इस कंडीशन में unwanted 72 tablet का यूज कर सकती हैं। अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स के नेक्स्ट 3 दिन तक आप ये ले सकती हैं। अगर आपने अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स किया है और आप pregnancy को अवॉइड करना चाहते हो तो unwanted 72 tablet का यूज कर सकते हो। मैं रिकमेंड करूंगी कि आप अनप्रोटेक्टेड रिलेशन के बाद 3 दिन में इसे जल्दी से जल्दी कंज्यूम कर लें। ये बहुत ही सिंपल और effective तरीका होता है pregnancy को रोकने का। इस टैबलेट को आप सिंपल पानी के साथ भी ले सकते हो किसी भी टाइम। अगर आपको unwanted 72 लेने के 2 घंटे के अंदर वॉमिटिंग हुई है तो फिर इस टैबलेट को आपको रिपीट करना पड़ेगा। इस टैबलेट को अनप्लान्ड रिलेशन के 24 से 72 घंटों के भीतर आपको लेना होगा। आप जितनी जल्दी टैबलेट ले लेंगे उतना ही अच्छा है। अगर जिम्मेदार तरीके से लिया जाए तो unwanted 72 tablet आमतौर पर सुरक्षित होता है। इसे आपको रेगुलरली यूज नहीं करना है, लेकिन इमरजेंसी सिचुएशन में आप इसे आराम से बिना किसी टेंशन के यूज कर सकते हो। वैसे तो इसके कोई भी मेजर साइड इफेक्ट्स नहीं है, लेकिन इसे लेने से पहले पैक पे दी गई जानकारी आप पढ़ लें। ध्यान रखें कि ये एक रेगुलर फॉर्म नहीं है बर्थ कंट्रोल करने का। तो जब भी अनवांटेड pregnancy का रिस्क हो तो 72 घंटे के अंदर लें unwanted 72 emergencycontraceptiveTablet. Unwanted 72 के साथ ना होगी अनचाही pregnancy. Unwanted 72 आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर मिल जाएगी और आप चाहो तो इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपने बिना प्रोटेक्शन के रिलेशन बना लिया है या फिर आपका प्रोटेक्शन फेल हो गया है तो आपको क्या करना चाहिए।
अब अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर आपके पास कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।